क्या आपका जीवन ऑक्सीजन के बिना संभव है? नहीं, ऑक्सीजन के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। इसी प्रकार से जितने भी जीवित जीवों का शरीर होता है वह कार्बन से मिलकर बना होता है। प्रोटीन जो हमारे शरीर का भी एक मुख्य घटक है और जीवित जीवों के पोषक जो आहार होते हैं उसका भी एक मुख्य घटक है। तो प्रोटीन अमीनो अम्ल से बना होता है और अमीनो अम्ल में भी नाइट्रोजन होता है। इसी तरह से जब कैंसर का उपचार किया जाता है तो उसमें रेडॉन का प्रयोग होता है। नमक जो हमारे भोजन का एक प्रमुख अंग है, सोडियम क्लोराइड, जिसमें क्लोरीन होता है। इसी तरह से जल के शुद्धिकरण के लिए क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। बहुत सारी ऐसी औषधियाँ हैं जिसमें कि सल्फ़र का प्रयोग होता है, जैसे सल्फ़र ड्रग के नाम से जाना जाता है। उर्वरकों में नाइट्रोजन, फास्फोरस ये सभी तत्व होते हैं, जैसे अमोनियम सल्फेट है, कैल्शियम सुपर फॉस्फेट है। तो ये सारे जितने भी तत्व हैं जिनसे हमारा पूरा जीवन प्रभावित होता है, हमारे आसपास इन तत्वों के बहुत सारे यौगिक हैं जो हमारे दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। तो इन्हीं तत्वों का एक वर्ग है आवर्त सारणी में P block elements. P block तत्व जो हैं आवर्त सारणी का एक ऐसा भाग है जिसमें बहुत तरह के तत्व होते हैं। कुछ धातु होते हैं, कुछ अधातु होते हैं एवं कुछ उपधातु भी होते हैं। ये जो तत्व होते हैं इन्हें हम प्रतिनिधि तत्व के नाम से भी जानते हैं। प्रतिनिधि तत्व जिसमें एस ब्लॉक एलिमेंट्स एवं पी ब्लॉक एलिमेंट्स आते हैं। तो पी ब्लॉक एलिमेंट्स का जो पूरा परिवार है वो 13 से लेके 18 समूह तक होता है और 13 से लेके 18 समूह के जितने भी एलिमेंट्स होते हैं ये पी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। इनके गुणों में जो भिन्नता होती है इसका कारण यह भी रहता है कि जो सेकंड जो आवर्त है उसमें डी जो ऑर्बिटल है वो अनुपस्थित होता है। इसी तरह से तृतीय आवर्त एवं उसके बाद के जितने भी आवर्त होते हैं उसमें D orbital, F orbital present होता है। तो इनके डी ऑर्बिटल के एब्सेंट और डी ऑर्बिटल के प्रेजेंस या एफ ऑर्बिटल के प्रेजेंस के कारण बहुत सारे गुणों में यहाँ भिन्नता भी दिखाई देती है। बहुत सारे गुण इसमें विशिष्ट भी आ जाते हैं क्योंकि यहाँ बीच में एस ब्लॉक एवं जो पी ब्लॉक है इनके बीच में डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। तो गुणों में धीरे-धीरे क्रमिक परिवर्तन होते होते पी ब्लॉक तक हम पहुँचते हैं। तो पी ब्लॉक एलिमेंट बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, इनके बहुत सारे यौगिक हैं जो हमारे जीवन में बहुत अधिक उपयोगी होते हैं।
तो पी ब्लॉक ELEMENTS का जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह है N S two N P one two six. अब यहाँ N S two N P one two six का क्या अर्थ है? तो आप देखिए यहाँ जो परिवार है पी ब्लॉक, अ, ELEMENTS का वो 13 से लेकर 18 वर्ग तक है। तो यदि हम नाइट्रोजन परिवार से स्टार्ट करेंगे तो N S two N P three होगा, फिर हम ऑक्सीजन में जाएंगे तो N S two N P four होगा। ऐसे करते करते हम पूरा, अ, यदि हम 18 वर्ग को देखें तो 18 वर्ग को वैसे भी उत्कृष्ट गैस के नाम से भी जाना जाता है। तो वहाँ पर जो, अ, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वह होगा N S two N P six. तो इस तरह से एन एस टू फिर N P one two six का यही अर्थ है कि एक एक करके इलेक्ट्रॉन पी में भरते जाते हैं और 6 तक भरे जाते हैं। तो प्रत्येक तत्व में इलेक्ट्रॉन भरने का जो, अ, कारण होता है वो उसके अष्टक पूर्ण करने तक का होता है। पी ब्लॉक ELEMENTS में मुख्य रूप से हमें नाइट्रोजन परिवार यानी fifteenth group, sixteenth group oxygen परिवार, इसी तरह से हमें हैलोजन परिवार सेवनटीन ग्रुप एवं एटीन ग्रुप जो कि अक्रिय गैसों का या उत्कृष्ट गैसों का परिवार है, इसके बारे में पढ़ना है। तो फिफ्टींथ ग्रुप के बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे। तो 15वां जो, अ, समूह होता है इसे हम प्रिकोजन के नाम से भी जानते हैं। तो प्रिकोजन या प्रिकोनाइट्स के रूप से में भी जाना जाता है या इसका अर्थ होता है दम घुटने वाला। तो इस परिवार में जो मुख्य मुख्य तत्व हैं ये कौन-कौन से हैं, चलिए देखें। तो इसमें देखिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी एवं बिस्मथ। तो ये जो nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth है, तो इसमें से जो नाइट्रोजन है ये कुछ अलग व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। नाइट्रोजन प्रकृति में मुक्त अवस्था में ज़्यादातर पाए जाते हैं। आप सभी ये जानते हैं कि नाइट्रोजन जो है वो वायुमंडल में आयतन के अनुसार 78% होता है। नाइट्रोजन प्रकृति में एन टू के रूप में पाया जाता है, अर्थात द्विपरमाणुक अणु के रूप में पाया जाता है। नाइट्रोजन खनिज के रूप में भी पाए जाते हैं, जैसे कि चिली सॉल्ट पीटर के रूप में भी नाइट्रोजन पाया जाता है, जैसे सोडियम नाइट्रेट। इसी तरह से Indian saltpetre, potassium nitrate या के एन ओ थ्री। तो नाइट्रोजन प्रकृति में कुछ संयुक्त अवस्था में कुछ खनिजों के रूप में भी पाए जाते हैं। अब हम देखेंगे फास्फोरस। तो फास्फोरस थोड़ा अधिक क्रियाशील होता है। यदि हम नाइट्रोजन से तुलना करें फास्फोरस की तो ये ज़्यादा क्रियाशील होते हैं। तो ये प्रकृति में प्रायः मुक्त अवस्था में नहीं पाए जाते हैं, कुछ खनिजों के रूप में पाए जाते हैं, कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में जैसे पाए जाते हैं। कुछ इनका जो वर्ग है एक खनिजों का, एपेटाइट वर्ग के जो खनिज होते हैं, तो उसमें ये फॉस्फेट के फॉर्म में पाए जाते हैं जो फास्फोरस है। तो एपेटाइट वर्ग के कुछ खनिजों के नाम चलिए हम देखें।
सबसे पहले है क्लोर एपेटाइट। तो क्लोर एपेटाइट का जो सूत्र है वो है C A three P O four whole twice dot C A C L two. इसी तरह से फ्लोर एपेटाइट, तो फ्लोर एपेटाइट में C A three P O four whole twice C A F two. तो आप देखिए यहाँ पर क्लोर एपेटाइट और फ्लोर एपेटाइट, तो यहाँ फ्लोरो एपेटाइट भी इसे कह सकते हैं। तो जो दोनों का सूत्र एक ही जैसा है, केवल यहाँ कैल्शियम क्लोराइड है और इसमें कैल्शियम फ्लोराइड है। इसी तरह से एक और वर्ग है विविएनाइट, जिसका सूत्र है F E three P O four whole twice dot H two O. तो फास्फोरस जो है वो इस प्रकार से कई एपेटाइट वर्ग के जो खनिज फॉस्फेट के फॉर्म में पाए जाते हैं। इसी तरह से हड्डियों में, दांत में, मांसपेशियों में फास्फोरस पाए जाते हैं। तो लगभग 55 से 60 प्रतिशत जो पार्ट होता है हड्डियों का, तो उसमें कैल्शियम फॉस्फेट के फॉर्म में ये पाए जाते हैं। इसी तरह से जो फास्फोरस होता है वो डीएनए आरएनए में भी फॉस्फेट के फॉर्म में पाया जाता है। डीएनए में आप जानते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड, इसमें भी जो फास्फोरस होता है वो फॉस्फेट के फॉर्म में पाया जाता है। फॉस्फोप्रोटीन के फॉर्म में ये अंडे में, बोन मैरो में, दूध में पाए जाते हैं। तो फास्फोरस हमारे आसपास बहुत सारे चीज़ों में उपलब्ध हैं, लेकिन प्रायः आप देखिए कि यह संयुक्त अवस्था में ही पाए जाते हैं। इसी तरह से जो आर्सेनिक है, एंटीमनी है, बिस्मथ है, ये सल्फाइड के रूप में प्रकृति में पाए जाते हैं। तो देखिए आर्सेनिक जो है वो सल्फाइड के रूप में आर्सिनोपायराइट F E A S S, इसी तरह से स्टिबनाइट के फॉर्म में एंटीमनी पाया जाता है S B two S three. Bismuth glance के रूप में बिस्मथ का सल्फाइट है, इसका सूत्र है B I two S three. तो इस परिवार में जितने भी अन्य तत्व हैं नाइट्रोजन फास्फोरस के अलावा, वे सभी प्रायः सल्फाइड के रूप में प्रकृति में पाए जाते हैं। इस परिवार का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं फिफ्टींथ ग्रुप का, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P three होता है। इसमें बाह्यतम कोश में अर्थात संयोजी कोश में पांच इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो चलिए इस फैमिली में जितने भी तत्व हैं इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को हम एक बार पुनः देख लेते हैं। आप इसे पढ़ चुके हैं क्लास इलेवेंथ में, हम एक बार इसे पुनः रिवाइज कर लेते हैं। नाइट्रोजन फैमिली का जब हम देखते हैं तो nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, तो सभी का जो परमाणु क्रमांक होता है, अगर नाइट्रोजन से स्टार्ट करेंगे तो सात, उसमें हम आठ जोड़ते हैं तो फिर पंद्रह आएगा, पंद्रह में फिर अट्ठारह जोड़ते हैं तो थर्टी थ्री, और इसी तरह से फिर अट्ठारह जोड़ते हैं तो फिफ्टी वन, और फिफ्टी वन में जब हम थर्टी टू ऐड करते हैं तो एट्टी थ्री। तो इस आधार पे हम उसका आसानी से याद रख सकते हैं परमाणु क्रमांक। और जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाते हैं तो चूंकि सभी के बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं तो हम जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएँगे तो अक्रिय जो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो फॉर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले नाइट्रोजन का तो टू फाइव है, जिसे हम टू को हीलियम से डिनोट कर सकते हैं और two S two two P three. इसी तरह से फॉस्फोरस टू एट फाइव है तो इसमें टेन हम नियॉन से डिनोट कर सकते हैं और three S two three P three. इसी प्रकार आर्सेनिक, आर्सेनिक में एटीन इलेक्ट्रॉन्स को हम आर्गन तत्व से रिप्लेस कर सकते हैं, three D ten, four S two, four P three. इसी तरह एंटीमनी, एंटीमनी में हम क्रिप्टॉन से रिप्लेस कर सकते हैं और four D ten, five S two, five P three. Bismuth eighty three atomic number है इसका, इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, जितने भी 54 इलेक्ट्रॉन से हम जेनॉन से रिप्लेस करेंगे और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन है वो four F fourteen, five D ten और six S two, six P three. तो इस तरह से हम इसके बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को जब देखते हैं तो सभी में आप देखिए कि पाँच इलेक्ट्रॉन संयोजी कोश में प्रेजेंट है। साथ ही साथ यहाँ अर्धपूरित कोश है जो कि एक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक संरचना को भी दर्शाता है। चूँकि P में जो अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वो छः होती है, लेकिन यहाँ पर P में देखिए तीन इलेक्ट्रॉन है जो अर्धपूरित कोश को दर्शाती है। जो पूर्ण रूप से भरे हुए कोश होते हैं और अर्धपूर्ण रूप से भरे हुए कोश होते हैं वे अपूर्ण रूप से भरे हुए कोशों की तुलना में ज़्यादा स्थायी होते हैं। तो फिफ्टींथ ग्रुप के जितने भी एलिमेंट्स होते हैं इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो ज़्यादा स्थायी संरचना को दर्शाता है। अब हम परमाणु त्रिज्या एवं आयनिक त्रिज्या के बारे में जानेंगे। चूँकि वर्ग में जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो कोशों की संख्या में वृद्धि होती है, नाभिकीय आवेश भी बढ़ता जाता है क्योंकि परमाणु क्रमांक बढ़ता है, तो ऊपर से नीचे आने पर जो त्रिज्या होती है वो बढ़ती जाती है, चाहे वो परमाणु त्रिज्या हो चाहे वो आयनिक त्रिज्या हो। लेकिन इस परिवार में जब हम आयनिक त्रिज्या को देखते हैं तो क्रमिक रूप से जो इसका परिवर्तन है वो इतनी अधिक रूप से नहीं होता है। अर्थात यहाँ नाइट्रोजन से फास्फोरस तक तो जो आयनिक त्रिज्या है या परमाणु त्रिज्या का मान है वो बढ़ता जाता है, लेकिन फास्फोरस से आर्सेनिक तक जो परमाणविक त्रिज्या का मान है या आयनिक त्रिज्या का मान है वो बहुत अधिक नहीं बढ़ता है। इसका कारण है कि यहाँ पर चूँकि फास्फोरस से आर्सेनिक तक जब जाते हैं तो डी में इलेक्ट्रॉन फुलफिल होने लगते हैं, तो डी इलेक्ट्रॉन्स का जो परिरक्षण प्रभाव होता है वो पुअर होता है, अर्थात ये ठीक से शील्ड नहीं कर पाते हैं। नाभिक एवं बाह्यतम कोश के बीच का जो आकर्षण बल है वो इतना कम नहीं हो पाता है, यानी परिरक्षण प्रभाव चूँकि डी इलेक्ट्रॉन का जो परिरक्षण प्रभाव है बहुत ही निम्न होता है, इस कारण से नाभिक एवं बाह्यतम कोश के बीच का जो आकर्षण बल है वो थोड़ा बढ़ जाता है। इसी प्रकार जब हम एंटीमनी से बिस्मथ तक आते हैं तो परमाणविक त्रिज्या में इतनी अधिक वृद्धि नहीं होती है। इसका कारण भी यही है कि यहाँ पर अब इलेक्ट्रॉन F में प्रवेश करने लगते हैं, तो F electrons का जो परिरक्षण प्रभाव है वो बहुत ही निम्न होता है।
यानी वह नाभिक और बाह्यतम कोश के बीच के आकर्षण बल को कम करने के लिए जो उनका शील्डिंग इफेक्ट है या स्क्रीनिंग इफेक्ट है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाता है, जिसके कारण नाभिक और बाह्यतम कोश के बीच का आकर्षण बल थोड़ा बढ़ जाता है। तो एफ इलेक्ट्रॉन और डी इलेक्ट्रॉन के पुअर शील्डिंग इफेक्ट के कारण यहाँ पर जो परमाणविक त्रिज्या में वृद्धि होनी चाहिए थी उस आधार पर उतनी वृद्धि यहाँ नहीं हो पाती है। तो जब आप इस परिवार के आयनिक त्रिज्या और परमाणु त्रिज्या के बारे में जानेंगे तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ इलेक्ट्रॉन डी में प्रवेश करते हैं, एफ में प्रवेश करते हैं, जिनका जो शील्डिंग इफेक्ट है वो बहुत ही पुअर होता है। तो नाभिक एवं बाह्यतम कोश के बीच का आकर्षण बल यहाँ बढ़ता है, इसलिए जितनी वृद्धि होनी चाहिए ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्या में उतनी वृद्धि यहाँ पर नहीं हो पाती है। दूसरा है आयनन ऊर्जा या आयनन विभव। तो आप सभी ये जानते हैं आयनन विभव क्या है। जब भी किसी विलगित परमाणु से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाला जाता है तो उस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम कहते हैं आयनन ऊर्जा या आयनन विभव। तो इस परिवार का जो आयनन विभव है या आयनन ऊर्जा का मान है वो उच्च होता है। इसका कारण यही है कि इसमें स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। दूसरा, इसमें जो परमाणविक त्रिज्या का मान है वो बहुत ही कम होता है। यही कारण है कि आयनन ऊर्जा का मान इस परिवार का उच्च होता है। यहाँ जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे देखते हैं इस फैमिली में नाइट्रोजन से लेकर बिस्मथ तक, तो आयनन ऊर्जा के मान में कमी होने लगती है। ये कमी किस कारण से है? क्योंकि आकार में वृद्धि होती है। अभी हमने देखा कि परमाणु त्रिज्या या आयनिक त्रिज्या का मान जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो वो बढ़ने लगता है। कोशों की संख्या में भी वृद्धि होती है। नाभिकीय आवेश तो बढ़ता है, लेकिन नाभिकीय आवेश के बढ़ने के साथ-साथ यहाँ पर कोशों की संख्या में भी वृद्धि होती है। परंतु आयनन ऊर्जा के मान में भी जितनी कमी होनी चाहिए थी उतनी कमी यहाँ पर परिलक्षित नहीं होती है। जैसा हमने देखा कि डी में भरने वाले इलेक्ट्रॉन या एफ में भरे जाने वाले इलेक्ट्रॉन का जो शील्डिंग इफेक्ट है वो बहुत ही निम्न होता है। इस कारण से यहाँ पर आयनन ऊर्जा के मान में जितना क्रमिक परिवर्तन होना चाहिए था उतना परिवर्तन दिखाई नहीं देता है। तो मुख्य कारण यही है कि यहाँ पर नाभिक एवं बाह्यतम कोश के बीच का जो आकर्षण बल है वो थोड़ा कम होने लगता है, आकार में वृद्धि होती है और कोशों की संख्या में भी बढ़ोतरी होती है। तो यही कारण है कि आयनन ऊर्जा के मान में जब हम ऊपर से नीचे आते हैं वर्ग में तो कमी होने लगती है। नाइट्रोजन परिवार में ऋण विद्युतता का अर्थ है कि जब दो परमाणु सहसंयोजक बंध से जुड़े होते हैं तो जिस तत्व के ऋण विद्युतता का मान ज़्यादा होता है वे उन साझेदारी के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता रखते हैं।
तो नाइट्रोजन परिवार में भी जब हम ऊपर से नीचे आते हैं, आकार में वृद्धि होती है, परमाणविक त्रिज्या या आयनिक त्रिज्या का मान बढ़ता जाता है, तो ऋण विद्युतता का मान यहाँ पर कम होता जाएगा। लेकिन जो ऋण विद्युतता के मान में कमी है वह इतनी ज़्यादा अंतर वाली नहीं होती है। तो यहाँ जो ऋण विद्युतता का मान है वो आप देखिए कि नाइट्रोजन के लिए तीन है, फास्फोरस के लिए 2.1 है, आर्सेनिक 2, इसी तरह से बिस्मथ और जो एंटीमनी है दोनों के लिए 1.9, 1.9 है। तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। तो इस परिवार का जो ऋण विद्युतता का मान है वह अधिक होने का कारण यही है कि इसका आकार बहुत छोटा होता है, ऋण विद्युतता का मान इसका उच्च होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता इनकी अधिक होती है। तो यहाँ जो नाइट्रोजन है वह पूरे आवर्त सारणी में ऑक्सीजन और फ्लोरीन के बाद सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व माना जाता है। नाइट्रोजन ऑक्सीजन एवं फ्लोरीन के साथ-साथ ही उच्च ऋण विद्युतीय तत्व के रूप में गिना जाता है। अब हम जानेंगे इसके भौतिक अवस्था के बारे में। इस परिवार के जितने भी तत्व हैं नाइट्रोजन को छोड़कर प्रायः सभी ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। नाइट्रोजन यहाँ द्विपरमाणुक एक गैस होता है, N2 के फॉर्म में पाया जाता है। ये प्रश्न भी बनता है कि N2 gas है जबकि P4 यानी फास्फोरस चतुर्परमाणु के रूप में पाया जाता है, तो यह ठोस क्यों होता है? तो इसका कारण यही है कि नाइट्रोजन का आकार बहुत छोटा होता है, अपनी फैमिली का वो सबसे छोटा सदस्य होता है। दूसरा ये है कि इसमें डी ऑर्बिटल एब्सेंट होता है। पी पाई पी पाई ये बहुबंध बनाने की क्षमता नाइट्रोजन की अधिक होती है। नाइट्रोजन में आप देखिए कि एन एन के बीच में तीन बॉन्ड होता है, जिसमें कि एक सिग्मा बंध होता है और दो पाई बंध होता है। तो यहाँ जो N2 है ये दूसरे N2 के साथ यहाँ पर आपस में van der Waals force of attraction से जुड़ा होता है, लेकिन एन एन के बीच में त्रिबंध होता है, जबकि फास्फोरस P4 form में पाया जाता है, पी पी के बीच में यहाँ पर सिंगल बॉन्ड होता है। तो फास्फोरस का चूँकि परमाणु आकार अधिक है तो पी पाई पी पाई बहुबंध बनाने की क्षमता इसमें नहीं होती है, जबकि नाइट्रोजन में ये क्षमता होती है। और इसी वजह से फास्फोरस के जो P4 form में ये ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, यहाँ P pi P pi bonding या बहुबंध का निर्माण नहीं हो पाता है। भौतिक अवस्था के बाद हम देखेंगे धात्विक गुण। तो इस परिवार में जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो आप देखिए परमाणविक त्रिज्या का मान धीरे-धीरे बढ़ता जाता है। तो जब परमाणविक त्रिज्या का मान बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता भी बढ़ेगी। तो धात्विक गुण जब हम ऊपर से नीचे आएंगे तो बढ़ता जाता है। तो जैसे जैसे धात्विक गुण का मान बढ़ेगा वैसे वैसे यहाँ पर जो चालकता का मान है वो भी बढ़ता जाता है। तो जो नाइट्रोजन फास्फोरस है वो विद्युत का कुचालक है, जबकि एंटीमनी और बिस्मथ विद्युत के सुचालक होते हैं और आर्सेनिक यहाँ अर्धचालक की तरह व्यवहार करता है।
और यदि हम नाइट्रोजन परिवार में धातु अधातु को वर्णित करें तो नाइट्रोजन और फास्फोरस अधातु होता है, जबकि आर्सेनिक और एंटीमनी उपधातु होते हैं और जो बिस्मथ है यह धातु होता है। तो देखिए आप ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण के मान में वृद्धि होती है। तो धात्विक गुण के मान में जो बढ़ोतरी का कारण है वह भी यही होगा कि चूँकि ऊपर से नीचे आते हैं तो नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती है, परमाणु त्रिज्या का मान भी बढ़ता है, नाभिक एवं बाह्यतम कोश के बीच का जो आकर्षण बल है उसमें कमी आती है, तो इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल सकता है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता ऊपर से नीचे आने पर बढ़ेगी, तो इसलिए धात्विक गुण के मान में भी वृद्धि होती जाती है। अब हम जानेंगे इस परिवार में गलनांक एवं क्वथनांक के बारे में। तो जैसे जैसे परमाणु आकार बढ़ता जाता है गलनांक में वृद्धि होती है, लेकिन गलनांक में वृद्धि का संबंध परमाणुओं के मध्य जो पैकिंग है उससे होता है। जितना अधिक क्लोज पैकिंग होगा, जितना सघन बंद होगा, उतना अधिक यहाँ पर गलनांक बढ़ेगा। तो यहाँ जब ऊपर से नीचे आते हैं तो देखिए किस प्रकार से गलनांक में वृद्धि होती है। तो जैसे जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि नाइट्रोजन है N2 के फॉर्म में है, फास्फोरस P4 के फॉर्म में है, तो आकार में जैसे जैसे वृद्धि होती है गलनांक के मान में भी वृद्धि होती है। तो आर्सेनिक का जो गलनांक है वो बहुत अधिक होता है, उच्च है। इसका जो पैकिंग है वो बहुत सघन होता है, लेयर्स में पैकिंग होती है यहाँ पर, तो क्लोजली पैक्ड होते हैं इसके जो परमाणु होते हैं। इसी प्रकार जो एंटीमनी है, एंटीमनी का गलनांक कम होता है, तो यहाँ भी पैकिंग लेयर्स में है, लेकिन जो परमाणुओं के बीच का जो बॉन्डिंग है वो थोड़ा वीक होता है, कम आकर्षण बल से वो आपस में क्लोजली पैक होते, होते हैं। इसी तरह बिस्मथ में लूजली पैकिंग होता है परमाणुओं के मध्य, तो यहाँ धात्विक बंध पाया जाता है। तो जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो बिस्मथ का जो गलनांक है वो देखिए यहाँ पर कम होता है। चूँकि बिस्मथ धातु है तो इनमें जो परमाणुओं के मध्य बंध बना है वो धात्विक बंध है, तो यहाँ बिस्मथ में जो पैकिंग होती है वो लूजली पैक्ड होता है। तो सबसे अधिक जो गलनांक है वो आर्सेनिक का है और एंटीमनी का गलनांक उससे कम है। तो सभी में आप देखिए जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर परमाणुओं के मध्य पैकिंग पर आधारित है। जितना अधिक क्लोज पैकिंग होगा, जितना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा, उतना अधिक गलनांक का मान भी होता है। क्वथनांक में वृद्धि होती है जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो जैसे जैसे परमाणु आकार में वृद्धि होती है यहाँ पर क्वथनांक के मान में भी वृद्धि होती जाती है। अब हम देखेंगे घनत्व। तो इस परिवार में आप जब ऊपर से नीचे आते हैं तो घनत्व के मान में भी वृद्धि होती जाती है। आप यहाँ पर इसे ग्राफ से भी देख सकते हैं कि किस प्रकार घनत्व के मान में जैसे जैसे हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो वैसे वैसे घनत्व के मान में कैसे वृद्धि होती जा रही है। इसे हम ग्राफ के द्वारा इस तरह से समझ सकते हैं। अब हम देखेंगे अपरूपता या एलोट्रॉपी। अपरूपता का अर्थ होता है जहाँ पर किसी भी तत्व के जो जितने भी रूप होते हैं उन सब का जो भौतिक गुण है वो यहाँ पर अलग-अलग होगा, लेकिन रासायनिक दृष्टि से वो एक दूसरे के समान होते हैं। तो अपरूपता इसी गुण को कहते हैं। तो इस परिवार के सदस्यों में जो अपरूपता होती है वो कितने प्रकार की होती है, चलिए जानें। नाइट्रोजन की जो अपरूपता है वो दो प्रकार की है, अल्फा नाइट्रोजन एवं बीटा नाइट्रोजन। फास्फोरस भी कई प्रकार का अपरूप दर्शाता है, जैसे कि सफ़ेद फास्फोरस, लाल फास्फोरस, काला फास्फोरस और बैंगनी फास्फोरस। आर्सेनिक, पीला आर्सेनिक, काला आर्सेनिक और ग्रे आर्सेनिक। जो एंटीमनी है वह भी पीला एंटीमनी, धात्विक एंटीमनी एवं एक्सप्लोसिव या विस्फोटक एंटीमनी के रूप में भी पाया जाता है। तो अपरूपता इस परिवार का एक मुख्य गुण है जो प्रायः सभी तत्वों में देखा जाता है। अब हम देखेंगे श्रृंखलन का गुण या कैटिनेशन का गुण। श्रृंखलन का अर्थ है कि जब एक ही तत्व के परमाणु आपस में जुड़कर एक लंबी श्रृंखला बनाते हैं या फिर एक बंद श्रृंखला बनाते हैं या शाखित श्रृंखला बनाते हैं, तो इसे हम श्रृंखलन का गुण कहते हैं। तो पूरे आवर्त सारणी में वैसे तो कार्बन ही एक ऐसा तत्व है जिसमें श्रृंखलन का गुण सबसे अधिक पाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर हम देखेंगे नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन में भी श्रृंखलन का गुण है लेकिन बहुत अधिक नहीं होता है, क्योंकि यहाँ जो नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो ये प्रतिकर्षण करता है। तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के मध्य बहुत अधिक प्रतिकर्षण के कारण जो श्रृंखलन है या श्रृंखला बनने का जो नेचर है किसी भी तत्व का, तो नाइट्रोजन यहाँ एजाइड आयन के फॉर्म में पाया जाता है। यहाँ देखिए एन थ्री माइनस, तो एन एन तीन है यहाँ पर, एन एन के तीन परमाणु हैं, तो यहाँ जुड़कर एक एजाइड आयन फॉर्म करते हैं। इसी तरह से फास्फोरस में भी श्रृंखलन का गुण कुछ मात्रा में पाया जाता है। बंध ऊर्जा में कमी भी श्रृंखलन के गुण को रोकता है।